नवरात्रि का दूसरा दिन माता ब्रह्मचारिणी की पूजा करने का दिन। ये देवी की पूजा अगर आप करते हैं तो आपको वो सब कुछ मिलेगा जिसकी आज आपको, मुझे, हम सबको बहुत ज़रूरत है। इनकी पूजा करने से हमें त्याग, तप, संयम, सदाचार और वैराग्य ये सीखने को मिलेगा, जिसका बहुत अभाव है कहीं ना कहीं जीवन में। ब्रह्म का मतलब होता है तप और चारिणी मतलब तप का आचरण करने वाली। इन देवी के बारे में माना जाता है कि शिव को पति रूप में पाने के लिए इन्होंने घन घोर तपस्या करी थी। हजार सालों तक सिर्फ फल खा के रही, उसके बाद लगभग तीन हजार सालों तक सिर्फ सूखे पत्ते खा के रही और उसके बाद इन्होंने सूखे पत्तों को खाना भी छोड़ दिया था, जिसकी वजह से नाम इनका अपर्णा भी हो गया था। और उसके बाद कई हजार सालों तक निर्जल निराहार रहकर इन्होंने तपस्या की और महादेव को प्रसन्न किया था। कहने का मतलब ये है कि जो भी आप पाना चाहते हैं, जो भी आपकी इच्छा है, उसके लिए संघर्ष कठिन होगा और संघर्ष के रास्ते से ना डगमगाएं। आज के दिन आप देवी ब्रह्मचारिणी की पूजा करते हैं तो आपके अंदर ये क्षमता, ये ताकत ज़रूर बढ़ेगी।